हेलो दोस्तों नमस्कार यूट्यूब के चैनल विकल लर्निंग पर आप सभी का स्वागत है तो चलिए गाइस शुरू करते हैं अपना आज का महत्वपून सेशन और अपनी जी के जो बारा सो प्लस क्योसंस हम डिसकस करने वाले हैं उसके नेक्ट पार्ट को देखते हैं और काफ़ important question है और most expected है आने वाले आपके every exam के लिए तो आप एक बार वीडियो जरूर देखें अगर अगर अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को जल्दी से share जरूर करें ताकि और भी connect हो सके sharing is the best way of learning now start करते हैं अपना महत्वपून सेशन दोस्तों और आप आज देखेंगे water bodies से related जितने भी questions बनेंगे इसे पहले भी हम discuss किये हैं तो काफ़ important है और काफी जरूरी questions है तो यहाँ पर आप देख पाएंगे अपना question number 53 है इसे पहले हम 52 questions last part में कर चुके हैं यहाँ पर आप देखेंगे consider the following आपको sea ports यहाँ पे कुछ दिये गए हैं और इन पहले कि अगर हम बात करें north to south में जाएं अगर तो जो मचली पट्टम है दोस्तों यह आपका one number पर आता है और इसके बाद अगर हम बात करें तो चेन नहीं यह जो आपका है यह second number पर आता है तो यहाँ पर आप देख पाएंगे और फिर हम बात करें तो नागा पर टिनम जो है यह आपका third ही number पर आएगा और जो टोटिक और निक है यह आपका fourth number पर आएगा guys तो यहाँ पर देख पाएंगे और अगर नीचे हम sequence match करें तो यहाँ पर आपका जो right answer होगा option B जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल right होगा important question है दोस्तों तो आप इनको ज है तो CPO AC 2003 में भी यह पुछा जा चुका है काफी most selective questions में आपके लेकर आया हूँ guys तो इसे वीडियो को जरूर अन तक जरूर देखें तो यहाँ पर हम match करें तो यहाँ पर क्या आपके लिए right answer होगा जल्दी से match करें दोस्तों तो यहाँ पर हम देखें मैं इसको थोड़ है उसकी बात करें तो यह जो आपका होगा दोस्तों यह होगा उडिशा में तो यहाँ पर next हम kandla port की बात करें तो यह तो आपको पता ही होना चाहिए जो है गुजरत में और जो बचा वो इन्नौर port यह है आपका तमिल नाडू में तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते है है option में अगर हम match करें यहां पर c option आप देख पाएंगे जो हमारा right answer रहेगा और important है next हम बढ़ते हैं कि उस दिन की और तो देखेंगे which one of the following pair of c port and state is not correctly matched तो यहां पर आपको कुछ दिये गए है pair यहां पर कौन सा not correct match है वो आपके यहां बताना है तो कौन सा नहीं है दोस्तों जल्ली से answer करें तो यहां पर आपका right answer होगा वो होगा option D जो है आपका correct होगा तो इसे जरूर ध्यान में रखें important है next हम बढ़ते है question 56 which of the following is the deepest landlocked protected port तो deepest जो है landlocked protected port कौन सा है दोस्तों यहां पर आपको options दिए गए हैं तो यहां पर जो right answer है वो होगा आपका विशाख अपनम तो option B जो है आपका बिल्कुल right होगा next question है दोस्तों 57 है which of the following port caters to the export of कुद्रे मुख iron और iron और जो यह है दोस्तों कौन सा port है जो इसमें export करता है यहां से तो इसका जो आपका right answer होना चाहिए वो होगा दोस्तों new mangler जो है option B आप यहां पर देख पाएंगे जो आपका बिल्कुल right answer होगा और important है तो यह आप जरूर ध्यार में रखें next रम बढ़ते है question की और तो यहां पर देखेंगे which one of the following gives the correct sequence of port down western coast of India तो यहां पर आपको sequence दी गई है इसको देखना है western coast of India के according तो यहां पर आप देख पाएंगे क्या आपका right answer रहेगा guys यह रहेगा आपका बात करें तो पोर्बंदर आता है दोस्तों और तो सिदी सी बात है बी जो है आपका correct answer रहेगा यहां से आप अच्छे से match करें और इनको mind में रखें काफ़ important रहेंगे next हम बात करते हैं 59 के question की तो which of the following port are on west coast तो west coast पे आपके इन में से कौन सा जो port है वो लाई करता है तो यह आपको यहां पर बताना है तहां पर अगर हम देखें तो मर्मुगाओ और कोचिन जो है और साथ ही अगर नियो मैंगलोर की बात करें तो यह हमारे जो है वो west coast पे लाई करते हैं दोस्तों तो इसका right answer देख सकते हैं आप option A जो है वो बिल्कुल match कर रहा है जो आपका right answer होगा आगे बढ़ते हैं 60 का question है कि consider the following आपको कुछ लेक्स यहां पर दी गई है which of the following is lagoon lake तो lagoon lake कौन सी है इन में से यह आपको यहां पर बताना है काफी important question है अक्सर पूछा भी जाता है यहां पर आपको पता होना चाहिए दोस्तों यह तीनों ही है वो lagoon lake है चील का webinar और साथी polycut तो option D जो है आपको यहां पर correct answer रहेगा काफी important है दोस्तों और साथ ही आप next question की बढ़ते हैं तो consider the following ports आपको यहां पर कुछ ports के नाम दिये गए है और साथ ही यहां पर correct sequence लगानी है इनकी north to south की और तो north to south के अगर हम जाए तो इन में से क्या sequence है जो आपकी यहां पर correct रहेगी guys वो रहेगी आपकी अगर हम बात करें first पर दोस्तों आपर देख पाएंगे option 3 जो है और तो यहां पर आप देख पाएंगे option C D मेरेंच कर रहा है और next ओकर बात करें तो विशागा प्रनम आता है दोस्तों second number पर तो यहां पर आपका जो है four जो है वो रहेगा option D जो हैं आपको यहां पर correct answer रहे ऊंट करें next question है दोस शुराते हैं already तो वो आप comment box में जरूर करें दोस्तों इससे आपकी जो है त्यारी एकदम अच्छी होगी तो यहाँ पर आपका test भी ले सकते हैं ऐजे तो आप खुद को test करें तो यहाँ पर क्या आपका राइटान शुरूगा दोस्तों इसका आपका रहेगा option B second और जो third है दोस्तों वो बिल्कुल correctly matched है यहाँ पर देख पाएंगे आप जो second है और third है वो बिल्कुल right है तो काफी important रहेगा यहाँ पर आपको इस side waterfalls दिए गए है और इस side जो है वो river तो यहाँ पर जोगफाल जो है वो सरस्वती और यहाँ पर यह थर्ड भी जो आपका right है next हम बढ़ते हैं तो 63 की बात करें तो आपको कुछ pairs यहाँ पर दिए गए हैं दोस्तों जिनमें साहयक नदिया है और जो main river है यह आपको बत D will be the correct answer आप यहाँ पर देख पाएंगे next time बढ़ते हैं question की ओर तो 64 का है which one of the following is not a tributary of गंगा तो यहाँ पर साहयक नदी कौन सी नहीं है दोस्तों यह आपको बतानी है गंगा की तो कौन सी नहीं है दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करें तो सतलुज बिल्कुल दोस्तों रिवर गोदावरी flows through तो जो गोदावरी रिवर है दोस्तों वो किस कि स्टेट में से पास करती है यह आपको यहाँ पर बताना है तो इसका जो राइट अंसर होगा अगर हम बात करें तो यह महारास्ट्रो और अंदर प्रदेश के बीच ही फ्लो करती है दोस्तों जो आपक क्रेक्ली मैच कर रहा है यहाँ पर जो आपका राइट अंसर रहेगा महारास्ट्रो और अंदर प्रदेश आगे बढ़ते हैं हम क्योस्तों की बात करें तो दर रिवर कावेरी ओरिजिनेट्स फ्रॉम विच ओफ फॉलोइंग स्टेट जो कावेरी रिवर है दोस्तों वो कि स्टेट से ओरिजिन है उसका जो मुखाश्य है तो गहां से है दोस्तों इसकी अगर हम बात करें तो इसका जो राइट अंसर रहेगा ऑप्शन सी करनाटक है दोस्तों इसका बिल्कुल ओरिजिन पोइंट है और बिल्कुल राइट अंसर है काफ़ इंपोर्टेंट है तो इ आपको पता है दोस्तों जो नर्मदा है वो काफी फेमश है नर्मदा और तापती है दोस्तों यहां पे तो उप्षन जो है नर्मदा मैच करेगा उप्षन बी जो है आपका बिल्कुल राइट आन्सुर रहेगा काफी इंपोर्टेंट क्योसन है दोस्तों मॉस्ट एक्सपेक्टिड रहेगा नेक्स्ट है दनागा हील्स जो है फॉर्म दा वाटर शेड बिट्विन इंडिया और इ नेक्स्ट हम बढ़ते हैं क्योसन की बात करें तो विच वन ओफ दा मॉंग फॉलोइंग रिवर्स यहां पर आप देख वाएंगे कुछ रिवर्स आपको दी गई है और इसमें सबसे बड़ा जो कैश्मेंट एरिया है वो किसका है दोस्तों अगर यहां पे देखें हम तो क फाइव रिवर्स के नाम से पंजाब जाना जाता है दोस्तों जो बी है आपको यहां पर बिल्कुल कोरेक्ट आंज चुर रहेगा एंड याद रखते हैं इसे भी नेक्स्ट है यहां पर दबिगेस्ट लेक इन इंडिया इंडिया में अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी जो लेक है दोस्तों वो कौन सी है चिलका लेक है आपको पता होगा इंपोर्टेंट है एंड आके बढ़ें अगर हम बात करें तो विच आर डवेस्ट फ्लॉमिंग रिवर उफ साउधन इंडिया विच फ्लॉस इंटू अरेबियन सी जो अरब सागर में गिरती हैं दोस्तो इसी कौन सी इन में से जो रिवर है जो वेस्ट की तरफ फ्लॉ करती है वो आपको बताने है साउध इंडिया की तो यहां पर कौन सा आपका राइट अंसर होना चाहिए नर्मदा और रतापति की अगर हम बात करें तो वही है दोस्तों जो वेस्ट फ्लॉ करती है और अरब स यमना दोस्तों यमना जो है वो अलाबाज में इसको मैच करती है तो यहां पर उप्सन डी जो है क्रेक्ट होगा नेक्स क्यूसन डिसक्स करते हैं गाईज 75 का है विच उफ फोलॉइंग ग्रूप्स ओफ रिवर्स फॉल इन दा बे ओफ बंगाल इन में से आपको कौन सी जो रिवर्स ग्रूप है वो लगता है कि बे ओफ बंगाल में जाता है तो यह आपको यहां पर बताना है तो इसका अगर हम बात करें राइट आंसर गंगा ब्रंपुत्र और हुगली यह आपको पता है तीनों ही जो है यह बंगाल की खाड़ी में जाती है उप्सन ए जो है बाजस्तान बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका उप्सन सी जो है प्रेक्ट होगा बिल्कुल नहीं बनता है नेक्ट के बात करें तो काफ़ इंपोर्टन है कि नर्मदा रिवर ओरिजिनेट फ्रॉम अमर कंटक इन तो अमर कंटक आपको बताना है यह कहां पर है जो नर् नर्थ फ्लोविंग रिवर इन में से कौन सी है वो आपको यहां पर बतानी है गाईज तो नर्थ फ्लोविंग के अगर हम बात करें तो वो नर्मदा होगी दोस्तों यहां पर उप्सन बी जो है वो प्रेक्ट आंसर रहेगा काफ़ इंपोर्टन है यहां पर गाईज आप इक चीज़ नौट करें कि जो नर्मदा है वो अगर फ्लोविंग की बात करें तो वो वेच्ट फ्लोविंग रिवर होगी दोस्तों वेच्ट फ्लोविंग रिवर है यहां पर जो पूछा गया है वो यहां पे आपको ओप्सन दिये गए बहती है то यहां पे नरमदा है तो नेक्स रम के उसन की बात करेंगे आप को मैच करना है तो रीवर्ड और यहां पे उसकी जो सायक नदिया है यह दी गई है काफ इंपोर्टन के उसनता दोस्तों सायक नदियों के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए तो अगर हम यहाँ पे देखें तो क्या आपका right answer हो जकता है तो अगर हम ब्रह्मपुत्र की बात करें तो आपको पता होना चाहिए जो डिको है दोस्तों वो आपका ये match करेगा ब्रह्मपुत्र की जो सायक नदी है और कृष्णा की जो सायक नदी है वो कौन सी होगी दोस्तों वो होगी आपकी यहाँ पे मशी होगी और next हम नर्मदा की बात करें तो इसकी जो होगी दोस्तों नर्मदा की होगी आपकी तावा और कावेरी जो है वो यहाँ पे बवानी होगी तो यहाँ पर अगर हम match करें आंसोर तो आप देख पाएंगे option B जो है बिल्कुल correctly match कर रहा है guys तो यहाँ पर आपको इस चीज़ को note करना है काफी important question है दोस्तों and next time बात करें तो आपको match करना है यहाँ पर again and is 2007 में भी question पूछा जा चुका है name of confluence river merging with alaknanda तो आपको आपको यहाँ पर discuss करना है तो यहाँ पर देख पाएंगे दोस्तों अगर हम बात करें तो विष्णु परियाग की तो जो विष्णु परियाग है दोस्तों वह आप देखेंगे यहां पर हम देखें तो आपका जो A है वो आपका 4 से मैच करेगा दोस्तों विष्णु प्रियाग जो है वो दोली गंगा और नेक्स आप B की बात करें तो वो थर्ड से मैच करेगा एंड जो है वो आपका सेकिंड से और फॉर्थ जो है वन से बिल्कुल राइट आंसर जो मैच करेगा दोस्तों काफी इंपोर्टन है इसे आप जरूर माइन में रखें एक्जाम पॉंट ओफ यू से नेक्स आप बोटेंट है जरूर ध्यान रखें आगे बढ़ते हैं क्यूस्टन के और तो विच वन ओफ फॉलोविंग रिवर इस नोट दा ट्राइविट्री ओफ गंगा आपको उप्संस दिये गए हैं इन में से गंगा की जो साहिक नदी नहीं है वो आपको यहां पे बताना है तो य विच व फॉलोविंग रिवर फ्लोज बिट्विंदा विंदय अंचल एंड सत्पूरा रेंज तो विंदय और जो सत्पूरा रेंज है उनके बीच में कौन सी नदी बैती है दोस्तों यह आपको डिसकस करें तो नर्मदा जो है बिलकुल राइट आंशर होगा जो एक इंपोर्टेंट क्योस्तों इसको थोड़ा सा भी गुमा कि राके भी पूछा जा सकता है तो आप इसे हर प्रकार से याद रखें कि विंदय और नर्मदा की बीच में बैने वाली नर्मदा है एंड नेक्स अम बात करें विच ओफ दो फॉलोविंग इस एन इस्ट साउथ अगर हम देखें तो विच वन ओफ फॉलोविंग इस दा क्रेक्ट सीक्वेंस होगी आपको रिवर ओफ इंडिया को लेकर यहां पर आप मैच कर सकते हैं दोस्तों आपको पूरा मैप जो है नदियों का मैप वो आपको पता होना चाहिए वो भी मैं आपको दिखा द हैं तो आप खुद को टेस्ट करें और कमेंट बोक्स में साथ ही लिखें तो काफी इंपोर्टेंट रहेगा तो यहां पर अगर हम इसकी राइट आंसर की बात करें तो आप देखेंगे जासकर जो है वो सबसे नौर्थ में है दैन शोक और सतलूज और स्पीती है तो आपक कि आपको स्टेटमेंट सही मिलेंगी तो यहां पर हम बात करें देखेंगे कावेरी जो रिवर है दोस्तों राइज इन अंधर प्रदेश यह बिल्कुल सही नहीं है दोस्तों तो यहां पर उप्शन सी जो है बिल्कुल राइट आंसर होगा और बाकि अगर हम बात करें तो तो वह सही है जो महानदी है वह 36 से राइज करती है गुदावरी जो है वह महाराश्टर और तापती जो है मद्यप्रदेश तो काफी इंपोर्टेंट है इनस को आप जरूरू ध्यान में रखें दोस्तो तो नेक्स्ट हम बात करते हैं अमंग फॉलोइंग एरियाज दे वाइडेस्ट कॉंटिनेंटल सेल्फ ऑफ इंडिया इस फाउंड तो जो सबसे चोड़ी जगह हैं दोस्तों कॉंटिनेंटल सेल्फ जो है इंडिया की वह काम मिलती है यहां पर अगर हम बात करें इसके राइट अंस्वर की तो वह होगी और गुदावरी के डेल्टा हैं वो काफी लंबे चोड़े हैं दोस्तों उपसंसी जो आपका यहां पर प्रेक्ट आंसर रहेगा वह तो काफी इंपोर्टेंट है नोट करें इसे नेक्ट शोस नीग बात करते हैं दोस्तों विच वन ऑफ दॉलोइंग लेक्स इन इंडिया has the highest water salinity अगर हम यहां पे water salinity की बात करें दोस्तों तो कौन सी जो लेक है वो सबसे ज्यादा नमकीन पाई जाती है भारत में तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों सांबर लेक है जो राजस्तान में है वो आपकी सबसे नमकीन मानी जाती है तो option D जो है आपका important है दोस्तो यह काफी एंड यह उनी सो चुराण में में यह question पूछा गया था तो काफी अच्छा question है और इसे आप ज़रूर ध्यान में रखें important है आपको पता होना चाहिए next अगर हम बढ़ते है question की और तो which of the following states has the largest number of salt lake in India अगर हम बात करें इंडिया में तो सबसे ज्यादा जो number of salt lakes हैं वो किस state में हैं तो अगर हम यहां पर right answer देखें तो वह होगा आपका राजस्तान ही दोस्तों बिल्कुल right answer है भी तो इसे भी आप जुरूर ध्यान में रखें तो next guys की match करना है आपको यहां पर reverse दी गई है तो इसको match करें अगर हम तो तापी की अगर हम बात करें तो आपका battle से जो है match करें दोस्तों और नर्मदा की अगर हम बात करें तो अम्हर कंटक से हमने देखा क्रिशना की बात करें तो महा बलेश exempelम से और कावेरी की बात करें तो यह ब्रहमगीर से यहां पर उप्संस में अगर हम देखें आप बात करें तो उप्संस डी जो आपके आपके बिल्कुल सब्सक्राइब करें करें तो इसे आप मैंन में रखें यह मैंच ऑफ फॉल इस नोट पनाने पर इसे नोटको भिए घृप यहां पर अपको पिर दिये गये हैं रिवर और स्टी से रिलेटिड कौन सा जो है वो सही नहीं है यह आपको बताना है तो कौन सा नहीं है जल्दी से आंसर करें यहाँ पे आप देखेंगे कि गूमती जो है वो लगना वो बिल्कुल राइट है सर्यू, हवेद्या, अलकनन्दा, बदरिनाथ बात करें यहाँ पे तो यहाँ पर यह गलत होगा दोस्तों तो यह जो आपका राइट आंसर होगा नर्मदा, स्ताना यह आपका मैच नहीं है तो option D will be the correct answer आगे बढ़े हैं अगर हम question की बात करें तो आपको यहाँ पर मैच करना होगा यहाँ पर आपको बीच दिये गए हैं और शाथ ही इंडियन जो स्टेट दिये गए हैं कौन सा बीच है जो इंडियन स्टेट में लाई करता है यह आपको यहाँ पर बताना है तो यहाँ पर आप देख पाएंगे दोस्तों अगर हम बात करें गोपिनाथ बीच की तो यहाँ पर गोपिनाथ जो बीच है दोस्तों वो है गोवा में है दोस्तों ये सोरी आपका ये जो है वो गुजरात में होगा दोस्तों बिलकुल राइट अंसर है वो गुजरात में होगा और बात करें लोशोंस बे बीच की तो ये कहां पर होगा दोस्तों ये आपका अंदरप्रदे की देखें तो यहां पर option B जो है आपका बिल्कुल correctly match करेगा दोस्तों जो आपका right answer होगा आप यहां पर answer match करें तो काफ़ important है next हम बढ़ते हैं question number 93 के तरफ यहां पर आप देखेंगे which one of the following rivers flow between विंध्या and satpura range विंध्या और satpura range के बीच में कौन सी जो है वो river बैती है यहां पर तो इसका जो right answer क्या होना चाहिए नर्मदा हमने देखा है दोस्तों option A जो है बिल्कुल correct answer रहेगा काफ़ important है अगला question है मरावती और भावानी हेमावती और काविनी की कि बात करें तो यहां पर यहां पर यह साहिक नदी है दोस्तों which of the following river की जो है यह साहिक नदिया है यह आपको डिसकस करना है तो अगर हम यहां पर देखेंगे तो यह कावेरी की बढ़ती है दोस्तों option C जो है correct रहेगा काफ़ important question है यहां से आप बढ़ते हैं कि बात करें तो consider the following reverse आपको कुछ reverse दी गई है विच फॉलोव जो है अब वो join यमना रिवर तो यमना रिवर को जो है जोडती है वो कौन-कौन सी है इन में से कौन सी जोडती है दोस्तों यहां पर तो यहां पर आपका जो राइट अंसर होना चाहिए वह होना चाहिए दोस्तों अगर हम बात करें कोशी और गंडक जो है वो आपका correct होगा option d will be the right answer रहेगा next question 96 है which of the following tribal trees of ganga system flows northward कौन सा जो गंगा का सायक नदिया है दोस्तों वो नौर्थ की तरफ बहती है यह आपको बताना है तो कौन सी है दोस्तों यहां पर उनदिया हो बिल्कूर राइट आन्शर होगा option d will be the correct आन्शर काफ इंपोर्टन्ट है unique है आप जरूर ध्यान में रखें ऐसे questions को next हम बात करें हँए आपको मैच करना है दोस्तों और रिवर और उनकी साहग नदिया ही आपको अगें दी गई हैं तो यहां पर अगर हम देखें गुदावरी की अगर हम बात करें तो गुदावरी जो है दोस्तों यह किसे मैच करेगा यह करेगा दोस्तों आपका मंजीरा के साथ यहां पर फोर पकड़ करोएगा एंड कृष् Geme Mode और साथी गंगा क् Уंध तो कुन सा राइट होना चाहिए जो आपका यहां पे बिल्कुल match करेगा right answer होगा next बढ़ते हैं क्योंसन की ओर तो which one of the following city is not located on the bank of river गंगा गंगा के किनारे जो है वो इन में से कौन सी city नहीं लाई करती है वो आपको यहां पे discuss करना है guys तो इसका जो right answer रहेगा वो आपका उत्तरकासी रहेगा बिल्कुल right answer है दोस्तों option c will be the correct answer जो गंगा के किनारे नहीं है तो यहां पे हम next बढ़ते हैं question की और बात करेंगे 99 की question की तो अधा बरंपुत्र इरावाडी और जो मेकोंग रिवर है दोस्तों इनके originate point जो है वो तीबत में है दोस्तों और साथ ही अगर हम बात करें इनके अपर तो यहां पे ब्रह्म पुत्र जो है वो दो एक यूटर्न बनाती है दोस्तों हमें आप question में बताना है कि जो यूटर्न है वो किसके कारण बनता है और काफी important question है दोस्तों काफी unique है तो इसका answer आप जरूर ध्यान में रखते हैं दोस्तों जिसका जो reason है fact है कि जो बरंपुत्र है वो यूटर्न क्यों बनाती है तो इसके बीचे जो reason है दोस्तों वो आपका अमंग the following rivers which one of the longest है तो यहां पर आपको बताना है सबसे जो longest river है इन में से दी गई है उन में से कौन होगी दोस्तों गोदावरी जो है उसकी length है वो सबसे लंबी है और यहां पर हम बात करें 101 की क्योंशन की the formation of laterite soil is mainly due to अगर हम laterite soil की बात करें तो यहां पर आपके soil से related question है तो वो किसके कारण होती है दोस्तों इसके जो mainly due है current है वो क्या है दोस्तों यह होगा आपका option c leaching के कारण option c will be the correct answer और काफ इंपोर्टेंट question है exam point of view से तो यही था guys हमार आज का महत्वकुन session और अगर वीडियो अच्छी लगी हो useful लगी हो तो please like share करना ना बुलें साथ ही regular current affair की वीडियो होती है दोस्तों weekly और जो है monthly उनको आप जरूर देखे full A to Z coverage होती है हमारी और साथ ही हम burning issues discuss करते हैं जो news में रहते हैं तो आप उनको भी जरूर जुडे रहें तो जलिए guys हम इसके next part के साथ मिलते हैं यासी किसी अच्छी सी वीडियो के साथ till then bye bye take care thank you